नमस्कार, मैं सोनम गुप्ता, प्राथमिक विद्यालय चकरपुर, जिला बरेली से। मैंने क्लास वन के बच्चों के लिए गणित विषय में अपना एक रजिस्टर बनाया है, जो कि चौदह दक्षताओं के ऊपर है। उस रजिस्टर में मैंने चौदह दक्षताओं को क्रमानुसार रखकर बच्चों को सिखाने के लिए प्रयास किया है। जब बच्चा स्कूल आता है तो उसको संख्या पूर्व अवधारणाएँ सिखाने के लिए जो चौदह दक्षताएँ बताई गई हैं, उन दक्षताओं को क्रम से रखकर मैंने अपने रजिस्टर को तैयार किया है। आइए मैं अपना रजिस्टर आपके साथ में शेयर करती हूँ कि किस तरीके से मैंने अपने रजिस्टर में ये दक्षताएँ दिखाई हैं। ये मैंने अपना रजिस्टर तैयार किया है, जिसमें प्रेरणा सूची में जो चौदह दक्षताएँ कक्षा एक के लिए गणित विषय से संबंधित हैं, उनको क्रमानुसार व्यवस्थित किया है। ये मैंने इंडेक्स में जो चौदह दक्षताएँ हैं, उनको क्रमानुसार पहले लिखा है। हमारी पहली दक्षता आती है, बच्चे संख्याओं से पूर्व अवधारणा को समझ सकें। जब बच्चे स्कूल आते हैं तो उन्हें संख्याओं का इतना ज्ञान नहीं होता, उनको हमें पहले बड़ा छोटा, लंबा छोटा इस तरीके से सिखाना पड़ता है। इस प्रयास के लिए मैंने अपना एक रजिस्टर तैयार किया है, जिसमें मैंने चित्रों के माध्यम से बच्चे को बड़ा कौन सा होता है, छोटा कौन सा होता है, लंबा कैसा होता है, छोटा कैसा होता है, उसको बताई। जब मैं ये रजिस्टर से बच्चे को पढ़ाना शुरू करूँगी तो बच्चा खुद बताएगा कि ये ये चित्र जो है वो बड़ा है, वो छोटा है। इस तरीके से मैंने ये पहली दक्षता तैयार की है। फिर भारी और हल्का, आगे और पीछे, बच्चा खुद बताएगा देख के चित्र को कि भारी चीज़ कौन सी है, हल्की कौन सी है, आगे क्या है, उसके पीछे क्या है। तो इस तरीके से बच्चा संख्या पूर्व अवधारणा की समझ को विकसित कर सकेगा। दूर और पास की अवधारणा, दूर पे बैठा हुआ मैंने एक पक्षी दिखाया है और पास में एक घोंघा और चींटी आपस में बातें करते हुए दिखाए हैं, तो बच्चा बता देगा कि इसमें दूर कौन सा है और पास कौन सा है। दक्षता दो आती है, एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्याओं को पहचानना। इसमें मैंने चित्र के माध्यम से एक बच्चे को बोर्ड पकड़े हुए दिखाया है, जिसपे ये दिखाया है कि संख्या एक से लेकर निन्यानवे तक की संख्याओं को बच्चा कैसे पहचानेगा और पहचान करके फिर वो लिखना सीखेगा। पहले हम उसे पहचानना सिखाएंगे, फिर पहचान करने के बाद में बच्चे को लिखना सिखाएंगे। फिर संख्याओं की तुलना करना सिखाएंगे कि कम क्या है, ज़्यादा क्या है और बराबर कैसे होता है। ये तीन साइन मैंने दिखाए हैं, ज़्यादा का, कम का और बराबर का। इसमें मैंने एक बच्चे को कम बैलून पकड़े हुए दिखाया है, फिर एक बच्ची को उससे ज़्यादा बैलून पकड़े हुए दिखाया है और दो मेंढक बनाए हैं जिनको कि बराबर दिखाया है।
तो इस तरीके से बच्चे को तुलना करना आएगा। जब वो संख्याओं को सीख जाएगा, एक से निन्यानवे तक की संख्याओं को सीख जाएगा, तो वो तुलना करना भी सीख जाएगा। उसके बाद आता है संख्याओं को क्रम से लगाना। संख्याओं को जब बच्चा सीख जाता है तो वो उनको क्रम से लगाना भी सीख जाता है। इस चित्र के माध्यम से मैंने पहले संख्याएँ जो हैं गलत क्रम में लिखी हुई हैं, बाद में नीचे उनका सही क्रम दिखाया है कि बच्चे को हम अगर संख्याओं को अलग अलग क्रम में देते हैं तो बच्चा सीखने के बाद अपने आप ही उनको सही क्रम में लगाना सीख जाएगा। दक्षता तीन आती है, बच्चे वस्तुओं का उपयोग करके एक से निन्यानवे तक की संख्याओं को समझें। इसमें मैंने दो बच्चे दिखाए हैं जिनके आसपास बहुत सी चीज़ें रखी हुई हैं और वो आपस में एक दूसरे के साथ उसका उपयोग करके आसानी से संख्याओं को सीख सकते हैं। जैसे कोई ठोस वस्तुएँ ले लें और उनको अपने पास में रख दें और एक दूसरे बच्चे से कहें कि आपस में इनका उपयोग करें, तो बच्चे एक से निन्यानवे तक की संख्याओं को आसानी से सीख जाएँगे। उसके बाद में आती है दक्षता चार, एक स्थिर एक स्थिर अंतराल के बाद में संख्याओं के बढ़ते और घटते क्रम की पहचान करना। जब बच्चा सभी संख्याओं को एक से निन्यानवे तक की संख्याओं को सीख जाता है तो वो अंतराल पर आने वाली संख्याओं को भी पहचानने लगता है कि कौन सी संख्या बढ़ते क्रम में है, कौन सी घटते क्रम में है। जैसे यहाँ पर मैंने एक और दो के बाद में तीन दिया है, फिर चार और पाँच के बाद में छः दिया है। इस तरीके से दो दो अंतराल के बाद में कौन सी संख्या आएगी वो बच्चा समझ रहा है। फिर उसके बाद में तीन तीन अंतराल के बाद में संख्याएँ दी हैं, जैसे तीन है, छः है, नौ है, बारह है, इनके बीच में तीन तीन का गैप है, तो वो बच्चा आसानी से कर लेगा। उसके बाद में फिर चालीस है, बयालीस है, चवालीस है, छियालीस है, इसमें दो दो संख्याओं का गैप है। फिर दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, इसमें दस दस संख्याओं का अंतराल दिया हुआ है। इस तरीके से जब बच्चा एक से निन्यानवे तक की संख्याओं को सीख लेगा तो वो संख्याओं के बढ़ते और घटते क्रम को भी आसानी से पहचान सकेगा। इसके बाद आती है दक्षता नंबर पाँच, बच्चों द्वारा संख्याओं के मध्य रिक्त स्थान अपने आप समझकर भर सकें। जब बच्चे संख्याओं की बेहतर समझ बना लेंगे और उनको अच्छे से पहचानना सीख जाएँगे तो वो संख्याओं के मध्य में जो रिक्त स्थान है वो भी भरना सीख जाएँगे। वो अपने आप समझ जाएँगे कि अब यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी। जैसे कि मैंने चित्र में दिखाया है, बीच बीच में एक फ्लावर, मैंने काफ़ी फ्लावर्स बनाए हैं और उनके बीच में रिक्त स्थान दे दिए हैं। अब यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी वो बच्चे आसानी से जब समझ समझ लेते हैं, संख्याओं की समझ उनको आ जाती है, तो वो अपने आप पहचान लेते हैं कि अब यहाँ पर कौन सी संख्या रिक्त स्थान में भरी जाएगी।
दक्षता छः, बच्चे एक से पचास तक की संख्याओं में इकाई व दहाई की समझ विकसित कर सकें। पहले चित्र में मैंने दहाई बनाई है, जिसमें दस चीज़ें दिखाई हैं। दस की एक दहाई होती है, हम बच्चे को चित्र के माध्यम से आसानी से समझा सकते हैं। फिर एक दहाई और एक इकाई ली है, जिसको मिलाकर के दस और एक ग्यारह मैंने दिखाया है। फिर मैंने दो दहाई और एक इकाई ली है, जिससे इक्कीस हो गया है। तो हम बच्चे को आसानी से इकाई और दहाई की समझ इन चित्रों के माध्यम से समझा सकते हैं। दक्षता सात, बच्चे वस्तुओं के उपयोग से एक से नौ तक की संख्याओं को जोड़ सकें। मैंने चित्र के माध्यम से एक तरफ चार काइट्स दिखाई हैं, दूसरी तरफ तीन काइट्स दिखाई हैं, फिर उनको जोड़कर सेवन दिखाया है। इस तरीके से चित्रों के माध्यम से हम बच्चों को आसानी से एक से नौ तक की संख्याओं का जोड़ करना सिखा सकते हैं। दक्षता आठ, बच्चे वस्तुओं के उपयोग से एक से नौ तक की संख्याओं को घटा सकें। जैसे मैंने एक तरफ फाइव स्टार लिया है और दूसरी तरफ वन स्टार लिया है। फाइव में से वन माइनस किया तो फोर बचा। तो इस तरीके से चित्रों के माध्यम से या ठोस वस्तुओं को लेकर भी हम इस दक्षता को बच्चे को आसानी से सिखा सकते हैं। दक्षता नौ, शून्य की अवधारणा। शून्य की अवधारणा को समझाने के लिए अक्सर ऐसा होता है कि जब हम बच्चों को पूछते हैं तो बच्चे शून्य नहीं बोल पाते, खाली बोलते हैं। तो उस चीज़ को हमें सिखाना है कि शून्य की अवधारणा क्या चीज़ है। जैसे मैंने इसमें एक बच्चा दिखाया, वो हाथ में तीन बैलून लिए हुए है, दो बैलून उसके उड़ जाते हैं और एक बैलून फूट जाता है। तो हम जब बच्चे से पूछेंगे कि अब उसके हाथ में क्या बचा, तो बच्चा कहेगा खाली कुछ नहीं बचा। तो हम कहेंगे ये कुछ नहीं है, ये ही शून्य होता है। हम कहेंगे कोई एक भी नहीं, यानी कि शून्य। तो ये हमारी है शून्य की अवधारणा। दक्षता दस, बच्चे सीधी रेखा, गोल, त्रिभुज, चतुर्भुज की आकृतियों को वस्तुओं के माध्यम से पहचान सकें। हम बच्चों को सारी आकृतियों का ज्ञान कराएँगे कि त्रिभुज कौन सा है, चतुर्भुज कैसा होता है, गोल कैसा होता है, रेखा कैसी होती है। इस तरीके से हमने पहले वर्ग बनाया है, फिर आयत की शेप दी है, त्रिभुज बनाया है और गोल बनाया है। उसी से संबंधित कुछ वस्तुओं के चित्र हमने सामने बनाए हैं रजिस्टर पर, जिस जिसको अगर हम बच्चे से पूछेंगे तो वो आसानी से बता पाएगा। जैसे कि गेंद है तो कैसी होती है, गोल होती है। लॉलीपॉप का चित्र बनाया है, कैसा है, गोल है। और कैप बनाया है हमने, वो कैसा है, तो वो त्रिकोण है। इस तरीके से बच्चे को त्रिभुज, चतुर्भुज, गोल आकृतियों की पहचान वस्तुओं के माध्यम से आसानी से हम करा सकते हैं। दक्षता ग्यारह, बच्चों को तलों के बारे में स्पष्ट करना। बच्चों को, बच्चे छोटे होते हैं वो एकदम नहीं बता सकते, लेकिन जब हम उनको चित्र के माध्यम से समझाते हैं तो वो आसानी से समझ जाते हैं। जैसे कि मैंने इसमें एक गर्ल बनाई है जो कि बक्से को सरका रही है। तो वैसे बक्सा भारी होता है तो वो नहीं उठा पाती, लेकिन हम उसको सरका के ले जा सकते हैं। तो मैंने इसी, इस माध्यम से ये समझाना चाहा है कि हम किस चीज़ को किस तरीके से ले जा सकते हैं। अब जैसे गेंद है, गेंद लुढ़कती है, बच्चे से कहेंगे हमें गेंद को दूसरी जगह ले जाना है तो कैसे वो पैर से मारेगा तो गेंद लुढ़कती है, वो समझ जाएगा। तो इस तरीके से हम बच्चों को तलों के बारे में भी स्पष्ट बता सकते हैं। दक्षता बारह, विभिन्न आकारों का प्रयोग करते हुए नई आकृतियों को बनाना। हम कुछ आकार बनाएँगे और उनसे बच्चों को वस्तुएँ, उन आकार की वस्तुएँ बनाने को कहेंगे। जैसे कि हमने उसको वृत्त दिया, घन दिया, घनाभ दिया, शंकु दिया, ये चित्र बना दिए और कहा बेटा इनसे संबंधित जो भी चीज़ें आपको पता हैं उनकी चित्र बनाइए। तो बच्चा उन आकृतियों से नए नए चित्र बनाएगा और उसको आकार की समझ बढ़ेगी। तो इस तरीके से हम विभिन्न आकारों का प्रयोग करते हुए नई आकृतियों को बनाना बच्चे को सिखा सकते हैं। दक्षता तेरह, गैर मानक माध्यम के प्रयोग से नापना। अब हम बच्चे को नापने के बारे में बताएँगे कि हम दोनों हाथों को सीधा करके नाप सकते हैं, कदम से नाप सकते हैं और जो हाथ की पाँचों उंगलियाँ हैं उसको बोलते हैं बित्ता, उससे हम कैसे नाप सकते हैं और उंगलियों के गैप से हम बता सकते हैं कि कैसे नाप सकते हैं और हाथ की लंबाई से भी हम नाप सकते हैं। तो ये गैर मानक माध्यम है जिनके प्रयोग से हम बच्चे को आसानी से नापना सिखा सकते हैं। जैसे कि हम एक रूम में खड़े हो गए और थोड़ी सी दूर बरामदे में एक इंसान को खड़ा कर दिया और बच्चों से पूछा कदम से नाप कर बताओ कि कितने कदम की दूरी पर वो इंसान खड़ा हुआ है। तो इस तरीके से हम बच्चे को आसानी से इस दक्षता में दक्षता की समझ विकसित कर सकते हैं। दक्षता चौदह, दृश्य सामग्री में दिखाए गए चित्रों के माध्यम से संख्याओं का ज्ञान कराना। ये मैंने एक चित्र बनाया है जिसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें दिखाई हैं, बहुत सी वस्तुएँ दिखाई हैं, बहुत से जानवर एनिमल्स दिखाए हैं। और इसमें बच्चा देख के बताएगा कि जैसे इसमें मंकीज़ कितने हैं और स्क्वायरल कितनी है, पैरट कितने हैं, स्नैक कितने हैं, फ्रॉग कितने हैं। तो चित्रों के माध्यम से वो संख्याओं का ज्ञान आसानी से कर सकेगा और उसमें संख्याओं की समझ बढ़ेगी। तो इस तरीके से मैंने अपना ये पूरा रजिस्टर क्लास वन की गणित विषय की दक्षता पर तैयार किया है।
मेरी मम्मा की वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।
Thank you.
Thank you.